नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम NGR के बारे में जानेंगे। NGR क्या है? NGR है neutral grounding resistor. जनरली जो Transformer में del star delta connected transformer होता है, प्राइमरी साइड डेल्टा होता है, सेकेंडरी साइड में स्टार कनेक्टेड होता है। तो उस स्टार पॉइंट पे एक न्यूट्रल निकलता है, थ्री फेज और एक न्यूट्रल। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये केबल ये केबल कनेक्टेड होता है हुआ है Transformer का न्यूट्रल पॉइंट के साथ, बुशिंग के साथ, और ये केबल को हम NGR पे कनेक्ट कर देते हैं। जैसे कि ये देख रहे हैं NGR पे ये केबल, NGR का दो एंड होता है, एक एंड में केबल को कनेक्ट कर दिया, दूसरा एंड को हम सीधा अर्थिंग पे कनेक्ट कर दिया, यानी बीच में रह गया NGR। लेकिन NGR में लिखा गया देखिए आर 12.7 ओम, आर यानी रेजिस्टेंस 12.7 ओम का रजिस्टर इसका अंदर लगा हुआ है NGR के अंदर। तो आज हम देखेंगे ये कैसे सब कनेक्टेड होता है, फिर उसका ये जो वैल्यू 12.7 ओम, ये वैल्यू को हम मेजर करेंगे। तो, तो पहले जान लेते हैं NGR क्यों कनेक्ट किया जाता है, Transformer का न्यूट्रल को क्यों ग्राउंड के साथ कनेक्ट किया जाता है, और वो भी through NGR, neutral grounding resistor के थ्रू ग्राउंड के साथ कनेक्ट किया जाता है। तो पहला काम जो है वो है प्रोटेक्शन। ये देगा किसके खिलाफ प्रोटेक्शन देगा, जब कोई भी ओवर वोल्टेज आ जाएगा Transformer में, सडन ओवर वोल्टेज आ जाएगा तो ये Transformer को प्रोटेक्ट करेगा ये NGR। दूसरा जो आएगा वो है फॉल्ट करंट को हमेशा मेजर करता रहेगा। तो यानी जब कोई Transformer के अंदर जो फॉल्ट हो जाएगा तो तुरंत ये उसको ग्राउंड कर देगा, सीधा फॉल्ट करंट को ग्राउंड पे चला जाएगा। और सबसे इसका इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ये हमेशा फॉल्ट करंट को लिमिट करता है, क्योंकि ये जो रेजिस्टेंस लगा होता है ये हमेशा रेजिस्टेंस करता है फ्लो ऑफ करंट को, यानी फॉल्ट करंट ज़्यादा होगा तो ये हमारा केबल को डैमेज कर सकता है, नहीं तो Transformer का वाइंडिंग को भी डैमेज कर देगा। लेकिन हम इसको फॉल्ट करंट करंट को थोड़ा अगर मिनिमाइज कर देंगे तो हमारा जो Transformer का वाइंडिंग वो बच बच सकता है, वो भी बच जाएगा। इसीलिए हमेशा एक NGR में एक रजिस्टर यूज किया जाता है। जैसा कि ये देखिए रजिस्टर सीरीज में पूरा कनेक्टेड है, ये बहुत सारे रजिस्टर कनेक्टेड है। तो इसको हम मेजर करेंगे। देखिए न्यूट्रल पॉइंट में एक लगा लिया, एक रजिस्टर मेगर में मेजर कर रहे हैं, इसका वैल्यू देखिए कितना ओम, थ्रू मेगर हम मेजर करेंगे। एक मेगर का एक एंड लगा दिया हमने न्यूट्रल के साथ, दूसरा एंड लगा दिया ग्राउंड के साथ, बीच में रह गया ये पूरा रजिस्टर, सीरीज वाला रजिस्टर बीच में रह गया। तो देखिए कितना वैल्यू आ रहा है, ये आ गया 12.4 ओम के आसपास ये वैल्यू आ रहा है।
12.7, 12.6, ये 12.6 एंड 12.4 के बीच में ये वैल्यू दिखाई दे रहा है।
दोस्तों आशा करते हैं आज का वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो देर मत कीजिए, हमारा चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।